Welcome to my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर कर रही हूँ जिससे आपको जोड़ों के दर्द, बदन दर्द, मांसपेशियों के खिंचाव से बहुत ही राहत मिलेगी। साथ ही साथ दोस्तों, आप यदि इसे लेंगे तो आपके शरीर में फुर्ती और ताजगी आएगी। तो इस रेमेडी में सबसे पहले दोस्तों मैंने लिया है खसखस। खसखस जिसे कि हम लोग इंग्लिश में पॉपी सीड्स कहते हैं। किसी भी ग्रोसरी शॉप में, किसी भी ड्राई फ्रूट की शॉप में आपको ये खसखस के छोटे छोटे से दाने मिल जाएँगे। आप देख सकते हैं, ये देखें, कुछ इस तरह से छोटे छोटे से इसके दाने होते हैं। महँगी महँगी दवाइयाँ भी फेल हैं दोस्तों, खसखस के आगे, खसखस के दूध के आगे। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि कई रोग खत्म होते हैं यदि कुछ दिनों तक खसखस को आप अपने डेली डाइट में लेते हैं। एक चम्मच खसखस का सेवन ज़रूर करें दोस्तों आप। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा है कि इसमें भरपूर मात्रा में दोस्तों कैल्शियम होता है, इसमें थायमीन होता है, मैग्नीज होता है, ओमेगा थ्री होता है, ओमेगा सिक्स होता है। प्रोटीन का खजाना है दोस्तों, और साथ ही साथ आपको बदन दर्द से राहत दिलाएगा। दूसरी चीज़ जो मैंने यहाँ ली है वह है बादाम। बादाम हमारे शरीर को स्वस्थ रखता है। जो लोग रोज़ तीन से चार बादाम का सेवन करते हैं उनके पास तो बीमारी आने ही नहीं पाती है। हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है बादाम का सेवन, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है बादाम का सेवन। पुराने समय से ही बादाम लोग खाते आ रहे हैं, हमारे जो नानी दादी लोग, इन लोग जल्दी बीमार नहीं पड़ते थे दोस्तों, क्योंकि ये लोग ज़्यादातर सुबह के समय खाली पेट दो से तीन बादाम पानी में भीगे हुए ज़रूर खाते थे। तो कोशिश यही करें दोस्तों कि हमें भी ज़्यादा दवाइयों का सेवन न करना पड़े, हम पौष्टिक चीज़ों से ही हमारा शरीर निरोगी रहे। तो खसखस और बादाम ये ऐसी चीज़ है दोस्तों जो आपके शरीर को स्वस्थ रखेगा, आपको जोड़ों के दर्द, हड्डियों के दर्द, बदन दर्द से आराम पहुंचाएगा। किस तरह से लेना है दोस्तों, अभी मैं वीडियो में आपको बताती हूँ। दोनों चीज़ें बहुत ही फ़ायदेमंद हैं और साथ ही साथ इसे आपको ज़रूर लेना चाहिए। और जो लोग मोटापा कम करना चाहते हैं उन्हें भी तीन से चार बादाम का सेवन ज़रूर करना चाहिए। भरपूर मात्रा में बादाम में फाइबर होता है और बादाम खसखस हमारे शरीर को शक्तिशाली बनाता है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, खसखस लेना है और बादाम को दोनों को लेना है। आप इसे चाहें तो इसका सूखा पाउडर बनाकर रख सकते हैं, आप इसका पेस्ट बनाकर भी रख सकते हैं ताकि रोज़-रोज़ आपको ये बनाना ना पड़े। ऐसा कहा जाता है दोस्तों, जो खसखस होती है, खसखस में यदि आप सेवन करेंगे तो आपके चेहरे पर उम्र का पता ही नहीं चलेगा, चेहरे पर जल्दी झुर्रियाँ नहीं आती हैं या रिंकल्स नहीं पड़ते हैं। पैंसठ की उम्र में आप 25 के दिखाई देंगे दोस्तों। इतना ज़्यादा इसे खाने से आपके चेहरे पर, आपके शरीर पर फ़र्क पड़ेगा। जोड़ों में दर्द ठीक होगा, मोटापा भी कंट्रोल करता है खसखस और बादाम का सेवन। और साथ ही साथ दोस्तों इसे लेने से, खसखस लेने से हमारी मेमोरी शार्प होती है, याददाश्त बढ़ती है और खसखस बादाम का मिश्रण बहुत ही ताकतवर होता है। जिन्हें ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या है, गठिया की बीमारी है दोस्तों, उन्हें तो इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। चेहरे पर यदि आपके फाइन लाइंस हैं, झुर्रियाँ हैं, तो आपके चेहरे पर उम्र दिखेगी ही नहीं यदि कुछ दिन तक आप इसे लेंगे। खसखस हमारे स्किन को, हमारे शरीर को हाइड्रेट करता है और साथ ही साथ फाइबर होने के कारण कॉन्स्टिपेशन की समस्या भी दूर होती है। एक से दो बार खसखस को पानी से धो लें। आप देख सकते हैं मैंने पानी डाल दिया है। यहाँ पर आधा कटोरी खसखस लिया है, दो बार पानी से धो लिया है ताकि कोई कचरा हो तो निकल जाए। चाय वाली छन्नी से छान कर पानी को अलग कर दे। इसी तरह से खसखस को धोया जाता है दोस्तों, नहीं तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। दो बार पानी फेंकने के बाद अब खसखस को कम से कम आपको दो से तीन घंटे पानी में भिगाना है। आप यदि टाइम है तो आप चाहे तो रात भर भिगा कर भी रख सकते हैं। सुबह पी, पीस कर आप इसका पेस्ट बना लें या फिर आप इसे कम से कम दो तीन घंटे तो ज़रूर भिगाएँ दोस्तों, तो ही ये सॉफ्ट होगी, तो पीसने में आपको आसानी होगी। तो खसखस जो होती है दोस्तों, ये आपको हेल्दी रखेगी और बाल सफ़ेद होने की जो समस्या है या बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, उसके लिए भी खसखस का सेवन, बादाम का सेवन बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो आप इसे ज़रूर लें। और जो खसखस होती है दोस्तों, इसे लेने से हमारी दिमागी क्षमता बढ़ती है, कैल्शियम, कॉपर, आयरन प्रचुर मात्रा में होते हैं। तो जिन्हें मेमोरी लॉस की प्रॉब्लम है, अल्जाइमर जैसी बीमारी है दोस्तों, उनके लिए भी फ़ायदेमंद है, क्योंकि हमारी याददाश्त बढ़ती है। तो जितनी मैंने खसखस ली है उतना ही आपको बादाम लेना है। दोनों को, दोनों का आपको पेस्ट बना कर रखना है दोस्तों। आप इसका पाउडर भी बना सकते हैं बिना खसखस को पानी में भिगाए, बिना बादाम को पानी में भिगाए, सूखा पाउडर बनाकर रख सकते हैं या मेरे जैसे इस तरह से पेस्ट बनाकर आप फ्रीज में रखें ताकि रोज़ आप एक चम्मच इसका पेस्ट गर्म दूध में डालकर लें। आप कुछ दिन इसका सेवन करें दोस्तों, आपको खुद को बहुत ही अंतर महसूस होगा। बादाम होता है दोस्तों जो कि हमारे शरीर को स्वस्थ रखता है, हमारे शरीर के लिए किसी वरदान से कम नहीं है बादाम। बादाम में इतने सारे पोषक तत्व होते हैं जो कि शायद किसी और चीज़ में मिलते हों जिसमें जितने कि इसमें होते हैं। विटामिन ई होता है बादाम में, जिंक होता है, कैल्शियम होता है, मैग्नीशियम होता है, ओमेगा थ्री फैटी एसिड से भरपूर होता है बादाम। वैसे सूखे बादाम की जगह पानी में भीगे हुए बादाम खाए जाए तो वे और भी पौष्टिक होते हैं। तो मैंने यहाँ पर बादाम को भी पानी में भिगा रही हूँ। आप देख सकते हैं खसखस बादाम दोनों को पानी में भिगा दिया है। अब आपको बादाम का छिलका उतार लेना है। ऐसा कहा जाता है दोस्तों, जब भी आप बादाम को भिगाएं तो बादाम का छिलका उतार कर खाएं तो आपको और भी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। मतलब पानी में भिगे हुए बादाम ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं बजाय सूखे बादाम के।
बादाम के छिलके में टैनिन नामक एक पदार्थ होता है दोस्तों, जो कि इसे जल्दी एब्जॉर्ब होने नहीं देता है और जिससे कि शरीर को उतना फ़ायदा नहीं होता है। और पानी में भिगाने से बादाम का छिलका भी उतर जाता है और फ़ायदा भी ज़्यादा होता है। तो खसखस बादाम कम से कम मैंने तीन से चार घंटे ऐसे ही छोड़ दिया था। आप देख सकते हैं बादाम की रंगत बदल गई है, बादाम के पानी का रंग बदल गया है। और अब आप देखिएगा इसका छिलका उतारने में आपको कुछ सेकंड ही लगेंगे, बहुत जल्दी इसका छिलका उतर जाता है। सूखी बादाम का छिलका आसानी से नहीं उतरता है। पानी में भिगाकर यदि आप थोड़ा सा बादाम को दबाएंगे तो तुरंत ही छिलका उतर जाएगा। बादाम का सेवन करने से हमारी मेमोरी शार्प होती है, साथ ही साथ हमारी आंखों की रोशनी भी तेज होती है। जो हार्ट पेशेंट है उन्हें भी दो से तीन बादाम ज़रूर खाना चाहिए दोस्तों। बीपी कंट्रोल में रहता है। और वैसे बादाम को तो सर्दी गर्मी सभी मौसम में खाया जाता है। वैसे बादाम की तासीर थोड़ी सी गर्म होती है और अब तो बारिश का मौसम आ रहा है और बारिश के मौसम में हमें ज़्यादातर जोड़ों में दर्द की शिकायत रहती है, बदन दर्द, मांसपेशियों के दर्द की शिकायत रहती है, तो ज़रूर इसे लें। साथ ही साथ दोस्तों खसखस खाने का एक फ़ायदा और भी है कि आपको नींद बहुत अच्छी आएगी। जिन लोगों को गहरी नींद नहीं आती है, बार बार नींद खुलती है, जिन्हें अनिद्रा की समस्या है दोस्तों, उनके लिए भी खसखस बादाम का सेवन बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बादाम में भरपूर मात्रा में फाइबर होता है, जिसके कारण वजन को घटाने में बादाम बहुत ही फ़ायदेमंद है। खसखस और बादाम दोनों में फाइबर होता है दोस्तों, तो जो लोग वजन घटाना चाहते हैं वे भी इसे ज़रूर लें, ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो आप देख सकते हैं बादाम का छिलका उतर गया है। छोटे वाले ग्राइंडिंग जार में मैंने खसखस बादाम, आप चाहें तो अलग-अलग पीस सकते हैं या मेरे जैसे एक साथ मिक्स करके आप पीस कर इसका पेस्ट बनाकर रख लें। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है दोस्तों। इसे पीसते समय थोड़ा सा हमें इसे लिक्विड करना है, मतलब पीसते बन जाए, पेस्ट अच्छे से बन जाए। तो दो चम्मच मैंने इसमें दूध डाल दिया है ताकि मुझे पीसने में आसानी हो। बढ़िया अच्छा फाइन पेस्ट बनाकर आप इसे रखें। और जो बादाम होता है दोस्तों, इसे लेने से आप देखेंगे आपकी आंखों की रोशनी बढ़ेगी, आपकी त्वचा के लिए, आपके बालों के लिए भी बादाम का सेवन, खसखस का सेवन बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो ये पेस्ट हमारा बनकर तैयार है दोस्तों, देख सकते हैं आप इस तरह से मैंने ये पेस्ट बनाया है। बिल्कुल भी मैंने इसमें पानी नहीं डाला है, दो चम्मच दूध डालकर पीस लिया है। इस पेस्ट को फ्रीज में कम से कम आप आठ दिन के लिए भी रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। एक बड़ा ग्लास भरकर मैंने यहाँ पर दूध ले लिया है और दूध को अब हम गैस पर उबलने लग रखते हैं। जब दूध में उबाल आ जाए तभी आप इसे डालें। कई बार ठंडे दूध में हम कोई चीज़ डालते हैं दोस्तों, शक्कर डालते हैं, गुड़ डालते हैं, मिश्री कुछ भी, तो फट जाता है दूध। इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि उबलते दूध में एक चम्मच इस पेस्ट को डालें। दूध को मीठा करने के लिए आप यहाँ पर मिश्री डालें। दोस्तों, कोशिश करें शक्कर का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। शक्कर से हमारे शरीर को कोई फ़ायदा नहीं मिलता है। मिश्री हमारे शरीर को ठंडक देती है, हाथ पैर की जलन को कम करती है, मिश्री हमारे हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाती है। यहाँ पर मैंने धागे वाली मिश्री ली है जो कि बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। गर्मी के मौसम में हमें मिश्री का सेवन ज़रूर करना चाहिए। एक बड़ा टुकड़ा मिश्री मैंने इस उबलते हुए दूध में डाल दिया है। कभी भी ठंडे दूध में आप मिश्री ना डालें दोस्तों, नहीं तो दूध फट जाता है। यदि आपके पास मिश्री नहीं है तो आप एक गुड़ का छोटा सा टुकड़ा भी डाल दें। गुड़ भी हमारी हड्डियों को मजबूती देता है, हमारे हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाता है, क्योंकि आयरन का भंडार होता है गुड़ में। तो मिश्री की जगह आप गुड़ भी डाल सकते हैं, उबलते हुए दूध में ही डालें। तो ये देखिए गर्मा गर्म इस दूध को आप खुद भी पिएँ, अपने बच्चों को दें, अपने परिवार के बुज़ुर्ग व्यक्ति को भी दें। आप दिन में लें, कभी भी आप इसे ले सकते हैं दोस्तों। आप इसे कुछ दिन लें, आपको खुद को आपके शरीर में फुर्ती, ताजगी महसूस होगी, आप एनर्जेटिक फील करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।